नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों, आज का वीडियो हमारा Window AC के वाइरिंग के बारे में है दोस्तों, जो हमारा Window AC होता है, उसके अंदर जो वाइरिंग किया जाता है, वो दो टाइप से किया जाता है पहला जो wiring किया जाता है वो PSC type से किया जाता है यान की Permanent Speed Capacitor Second type से जो wiring किया जाता है वो CSR type से किया जाता है इसका मतलब यह है कि Capacitor Start Capacitor Run ठीक है दोस्तों आज के इस वीडियो के दौरा मैं आपको केवल PSC type का wiring बताऊंगा तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे जो हमारा Window AC होता है उसके अंदर क्या क्या लगाना पड़ता है तो देखे दोस्तों जो हमारा Window AC होता है Window AC के अंदर में सबसे main component उसका compressor होता है अब जो आपका compressor होगा compressor में आपको 3 terminal मिल जाएंगे और तीनो terminal पे नाम लिखा हुआ होता है जैसा कि यहाँ पे आपको लिखके दिखाए गया है जो हमारा पहला terminal हो C है बीच वाला S और तीसरा R है ठीक है C का मतलब होता है common, S का मतलब start और R का मतलब run ठीक है दोस्तों तो यहाँ पे जो हमारा compressor था उसके 10 terminal है और तीनो terminal पे हम किस परकार से वाइडिंग करेंगे उसको मैं आपको आगे बताऊँगा अब जो हमारा window AC है window AC के अंदर में एक fan भी इस्तंबाल किया जाता है अब यहाँ पे जो fan इस्तंबाल किया जा रहा है वो 3 speed वाली है आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा fan है fan में 5 wire बाहर निकल के आए है एक black, red, wire, blue और grey ठीक है अब यहाँ पे जो black wire होता है वो सबसे high speed होता है red wire आपका medium speed और white wire आपका low speed होता है अब जो हमारा blue wire है यह हमारा face supply के लिए होता है यानि कि हमारा incoming power supply आता है वो इस blue wire में लिया जाता है उसके बाद में यह जो grey wire है grey wire में हमें capacitor के दोरा power supply को देना पड़ता है यानि कि starting capacitor का power supply हमारे इस motor में जाएगा इस grey wire के दोरा दोस्तों किसी-किसी motor में आपको जो color coding दिया गया है वो अलग भी हो सकता है आपका जो motor होता है उस motor के उपर में एक data plate होता है तो यहां पर हमें एक dual capacitor का उपयोग करना पड़ता है यहां पर dual capacitor का मतलब यह है कि यहां से जो हमारा capacitor है इसमें से हम दो power supply दे सकते हैं एक power supply हम fan को देंगे दूसरा compressor को देंगे उसके बाद में यहां पर हम एक thermostat का भी उपयोग करेंगे thermostat का काम यहां पर यह रहेगा कि यहां पर जो हमारा temperature है उसको sense करेगा और यह आपका room का temperature कम है तो यह क्या करेगा power supply को break कर देगा यानि कि हमारा compressor जो run कर रही थी उसको burn कर देगा उसके बाद में यहां पर हम एक selector switch का भी उपयोग करेंगे अब यहां पर जो selector switch उपयोग के जा रहा है उसके दोरा हम fan के speed को control करेंगे ठीके उसके बाद में यहां पर power supply देने के लिए हम plug top का भी इस्तमाल करेंगे अब दोस्तों देखिएगा यहां पर जो हमारा capacitor है इस capacitor में जो नाम लिखा गया cfh इसका मतलब क्या है एक बार समझ लिजे देखिएगा दोस्तों यहां पर जो c लिखा हुआ है इसका मतलब होता है common यानि कि हमारा जो fan supply होगा इसको लाकर हमें इस c terminal पे connect करना पड़ता ह है उसके बाद में यहां पर जो एफ लिखा हुआ है एफ का मतलब होता है fan हम क्या करते है f terminal से wire को connect करके लिए जाएंगे और जो हमारा fan है उसको starting power supply दे देंगे ठीक है उसके बाद में यहां पर एज लिखा हुआ है एक का मतलब होता है हर्ण हम टर्मनल से हम क्या करते हैं करके लिए जाते हैं और जो हमारा compressor है उसको starting power supply दे लेते हैं अब चलिए दोस्तों जो हमारा window AC होता है उसका wiring किस परगार से करते हैं एक बार समझ लेते हैं तो देखिएगा यहां पे जो हमारा plug top है plug top का जो दहीना pin होता है यानि कि right hand side वाली जो pin है इस pin से हम एक वायर को करके लिए जाएंगे और जो हमारा capacitor है इसका जो C terminal है उसके साथ connection कर देंगे यहां पर जैसे मैंने आपको बताए था कि C मतलब common होता है यानि कि हमारा जो fan supply है उसको डारेक लाके C वाले terminal पे connect कर देंगे अब दोस्तों देखिए यह जो हमारा fan है इस fan को input power supply देना पड़े है तो incoming power supply देने के लिए हम क्या करते है यह जो हमारा capacitor है इस capacitor में जो C terminal है इसमें से एक वायर को connect करके ले जाएंगे और इसको ले जाके blue वायर के साथ connect कर देंगे जैसा कि मैंने आपको बताए था कि जो हमारे input power supply होगा उसको हमें blue wire में connect करना पड़ता है तो यहां पर हमन capacitor को face supply देने के लिए हम क्या करेंगे यह जो हमारा capacitor है capacitor में जो common terminal है इसी common terminal से एक बार को connect करके ले जाएंगे और जो हमारा compressor है उसके C वाले terminal के साथ connection कर देंगे C का मतलब होता है common ठीक है तो यहां पर हमने input power supply दे दिये हैं दोस्तों यहां पर जो हमारा fan और compressor है इसको हमने fan supply की दौरा connection कर दियेंगे अब हमें इस fan को और compressor को starting power supply देना है तो starting power supply देने के लिए हम क्या करते है जो हमारा starting capacitor है उसको फी इसको हमारा compressor है इसको भी starting power supply देना है तो इसको starting power supply देना है यह जो हमारा S terminal है, इस terminal से एक wire को connect करके ले जाएंगे, और जो हमारा compressor है, उसके S वाले terminal के साथ connect कर देंगे, इसका मतलब starting होता है, इसलिए हमें इस terminal पे wire को connect करना परता है, जो की capacitor के द्वारा आता है, तो यहाँ पे जो हमारा capacitor था, उसके द्वारा जितने भी wire connection करने थे, स इसको ले जाके हमारा जो rotary switch है, यानि कि selector switch है, उसका जो zero वाली terminal है, उसमें connection कर देंगे, दोस्तों यहाँ पे जो हमारा rotary switch है, यदि आप इसके terminal को verify करना चाहते हैं, कि कौन सा high के लिए, कौन सा low के लिए, कौन सा medium speed के लिए, तो उसके लिए आप continuity test करके इसको पता कर सकत तो आपको मालूम चल जाएगा कि कौन सा terminal किसके लिए उपयोग किया गया है, ठीके, zero number terminal हमारा common terminal होता, यानि कि हमें input power supply यहाँ पे देना पड़ता है, यहाँ पे जो हमारा rotary switch है, इसमें हम neutral supply का connection कर रहे हैं, ठीके, दोस्तों यहाँ पे जो हमारा thermostat है, thermostat को हम input power supply इस चार टर्मार्य है, उसके सार connection कर देंगे, यानि कि thermostat को हम सीरीज में connect कर देंगे, अब जैसे हमारा thermostat है, वो temperature को sense कर देंगा, यानि कि हमारा ड्रूम का temperature कम हो जाता है, तो यह क्या करेगा, नूटल पाउर supply को break करता है तो हमारा जो compressor है, वो बंद हो जाएगी, अब यहाँ पे ब्लेक वायर के सार connection कर देंगे दोस्तों यह जो हमारा एक नंबर का टर्मिनल है वो high speed के लिए होता है उसके बाद में यह जो हमारा तीन नंबर का टर्मिनल है इस टर्मिनल से एक वायर को connect करके लिए जाएंगे और जो हमारा red वायर है उसके सार connection कर देंगे दोस्तों यह जो केवल अर्थिंग का कनेक्शन करना है दोस्तों आपका जो विंडू एसी है उसमें अर्थिंग का कनेक्शन जरूर करिएगा अर्थिंग का कनेक्शन करने के लिए हम क्या करते हैं यह जो हमारा प्लग टोप है इस प्लग टोप का जो मोटा वाला पीन है इसमें से एक वायर को connect करके ले जाएंगे और जो हमारा compressor है उसके body के सार connection कर देंगे उसके बाद में यह जो हमारा fan है इसको भी हमें अर्थ के दोरा connection करना होता है तो हम क्या करेंगे यही से एक वायर को लूप करके इस fan को भी अर्थ कर देंगे यह जो अर्थ वायर होगा उसको हमें fan के body के सार connection क करना होता है दोस्तों यहां पर जो हमारा candles का connection था वह गया है दोस्तों ज़्यारी आपको से लियतेट किसी भी प्रघ्राब कर चल दाउट है तो आप कॉमेंट बक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं और जोस्तों आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा यTE आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लिज इस वीडियो पर लाइक शेर और कमेंट कर तो अभी तक भीचानल को सब्सक्राइब नहीं किया JEFF इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद